नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। जी हां, पंजाब किंग्स और हैदराबाद के बीच में दोस्तों आज महामुकाबला देखने को मिला और ये मुकाबला एक बार फिर से अंत के ओवरों में गया और ऐसा लगता है कि रियल में ही पंजाब किंग्स को मैच को अंत के ओवर में जीतना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ कि आज कैसे पंजाब किंग्स ने बीच मैदान में ही एक ऐसा कारनामा करके दिखाया जिसकी पूरी दुनिया में तारीफ हो रही है और कहा जा रहा है कि KL Rahul की टीम ही सिर्फ ये कारनामा कर सकती है। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आज पंजाब किंग्स की टीम ने जिस तरह से टॉस हारने के बाद पहले बल्लेबाजी की, एक टाइम ऐसा था जब लग रहा था कि पंजाब किंग्स की टीम आज बहुत ही आसानी से इस मैच को हार जाएगी, क्योंकि पंजाब किंग्स की तरफ से किसी ने भी अच्छी बल्लेबाजी नहीं की। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि KL Rahul ने सिर्फ 21 रनों की पारी खेली तो मयंक अग्रवाल ने तो सिर्फ 5 ही रन बनाया। क्रिस गेल, जिस पर सबको उम्मीदें थीं, क्रिस गेल आज राशिद खान का शिकार हुए, सिर्फ 14 रन बनाकर ही ये आउट हो गए। इसके अलावा एडन मरकरम ने सबसे ज़्यादा रन बनाए 27 रन और ये भी ज़्यादा कुछ खास कर ना सके, बहुत बड़ी पारी ना खेल पाए। निकल्स पुरन ने सिर्फ 8 रन की ही पारी खेली, दीपक हुड्डा ने 13 रन बनाए तो वहीं हरप्रीत बरार ने 18 रन बनाए और नाथन एलिस ने 12 रनों की पारी खेली। तो कुल मिलाकर के आज पीबीकेएस यानी पंजाब किंग्स गिरते पड़ते 125 रनों तक पहुंच गई और 126 रनों के टारगेट को सनराइजर्स हैदराबाद को चेस करना था। और जिस टाइम पर दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद चेस करने उतरी थी, एक के बाद एक लगातार विकेट गिर रहे थे, जहां डेविड वार्नर 2 रन बनाकर आउट हो गए तो रिद्धिमान साहा 31 रन बनाकर अभी खेल ही रहे थे। वहीं केन विलियमसन और मनीष पांडे दोस्तों आउट होकर चले गए, केदार जाधव भी आउट हो गए, अब्दुल समाद भी बहुत जल्द आउट हो गए। लेकिन जिस टाइम पर जेसन होल्डर और रिद्धिमान साहा बल्लेबाजी कर रहे थे, उसी टाइम पर एक बेहद ही कमाल की चीज़ देखने को मिली। मैं आपको बता दूं कि इस टाइम पर हैदराबाद को 27 गेंदों पर 38 रन चाहिए था, जो कि बहुत करीब था और ऐसा लग रहा था कि हैदराबाद जीत जाएगी और रिद्धिमान साहा और जेसन होल्डर दोनों ही काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे। लेकिन उसी टाइम पर दोस्तों रिद्धिमान साहा ने एक शॉट खेला और वो रन के लिए भाग पड़े और जिस टाइम पर वो रन के लिए भागे उनका पहला रन पूरा हो गया, लेकिन दूसरे रन के लिए भी जेसन होल्डर और रिद्धिमान साहा दोनों ही निकल गए। लेकिन उसी टाइम पर दोनों ही बैट्समैन बीच ग्राउंड पर आकर के बीच पिच पर खड़े थे और इसी टाइम पर फील्डर ने बहुत ही अच्छी फील्डिंग की और गेंद सीधा फेंक दी रवि बिश्नोई के हाथ में और रवि बिश्नोई ने तुरंत ही रिद्धिमान साहा को आउट कर दिया। और यहाँ पर पंजाब किंग्स मैच में एक बार फिर से बन गए रिद्धिमान साहा। इस तरह से 37 गेंद खेलकर 31 रन बना करके आउट हो गए। ऐसा लग रहा था कि रिद्धिमान साहा अपनी टीम को जिताकर ही जाएंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका और जिससे जेसन होल्डर को समझ में आ गया कि उनसे कितनी बड़ी गलती हुई है। मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से पंजाब किंग्स ने ये फील्डिंग और दोस्तों यहाँ पर अर्शदीप सिंह ने फील्डिंग की थी और उन्होंने जैसे ही गेंद फेंका, ये रियल में पंजाब किंग्स के लिए बहुत बड़ा विकेट बना। और जिस तरह से रवि बिश्नोई ने बॉल को कैच करके और स्टंप की गिल्लियां उड़ा दी, रियल में ये बहुत ही ज़्यादा कमाल का मोमेंट था और यही वो मोमेंट था जहां से पंजाब किंग्स धीरे धीरे करके मैच में वापसी करने लग गई और इसके बाद फिर राशिद खान बैटिंग करने के लिए आए थे और फिर वहां पर एक तरफ से लगातार विकेट भी गिरने का सिलसिला चालू हो चुका था। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये फील्डिंग काफ़ी अच्छी लगी होगी और KL Rahul भी इस फील्डिंग की तारीफ करते हुए नजर आए थे। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।